हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज की रैसिपी बिल्कुल डिफरेंट और नई रैसिपी है यह ना ही पूरी है ना कचोड़ी है ना ही कोई इडली यह ढोगला है बिल्कुल अलग तरीके से बन रही है लेकिन बहुत जबरदस नास्ता बन के तयार होगा वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए साथ ही बल आइकन को प्रेस करिए जिसे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक कर चमच ही मैंने या पर डाला है नमक का सबको आपस में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसे फुलाना है मतलब इसको सोक करना है भीगोना है लेकिन बहुत ज़दा पानी नहीं डालना है बस हलका हलका पानी डालेंगे और इतना ही पान क्योंकि सूर्जी पानी को अबजोब करेगा बाद में तो बस यह एकठा हो गया है अब हमने इसे कवर करके रख देना है रेस्ट करने के लिए और जब तक यह रेस्ट करेगा तब तक हम अपनी स्टफिंग तयार कर लेंगे तो इसके लिए बस तीन से चार टेबल स्पून प दोया है इसको दोड़ें पानी निकाल दिया है और मिक्सर-ग्राइंडर में हम डालेंगे एक अलू तो यह कच्छा आलू है मीडियम साइच का आलू है इसके मोटे-मोटे पीसे कट करके हमें डाल देना है इसके साथ ही डालेंगे आदा इंच अद्रग का टुकड़ा और दाल मिर्च तो एक दम रफ्ली चॉप करके हमें डाल देता है क्योंकि हम इसे ग्राइड करने वाले हैं और इसके साथ ही लेगे एक प्याज और साथ में दो खलिया लहसुन, जप्राइड नहीं दालें बस दो खलिया डालेंगे आई उनिसको अदम दर-दरा एक बहर हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे मैंने यहां आलु पियाज लिया है आप इसकी जगह लोकी ले सकते हैं कैप्सिकम ले सकते हैं गोबी ले सकते हैं आप गाजर ले सकते हैं सबजी आपके पास अवेलबल है वो आप डाल सकते हैं और इसको आप अपनी तरह से हल्दी वर्जन दे सकते हैं तो अब हमने इसका लिड हटाया देखिए हलका सा ग्राइंड कर लिया है और इसी में हम डाल देंगे अपनी डाल जो हमने भिगो के रखी थी और ध्यान रखना हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है आलू और प्याज में पानी होता है उसी पानी से ये दाल पिस जाएगी बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे नहीं तो ये गीला हो जाएगा तो बस पानी को बिल्कुल भी अवोईट करना है यहां पे बिल्कुल नहीं डा और एकितम पेस्ट बना कर तयार कर लेंगे तक देखिए यह देखिए एक ठाल में बहुत सारा दाल लगा थे अदिकल कर लेंगे इसके बाद रूमारी प्सफर कर लेंगे तो भस दाल पिस गयी है ऐसे दूसर बरतन में निकाल लेंगे और अब हम इसमें थोड़े से स्पाइसेस डालेंगे पीस्ते ताइम बिल्कुल मट डालेंगे यहां पे डालेंगे उससे एक दरदरा सा टेक्शर आएगा बहुत ही अच्छा खाने में लगेगा जब मुह में आएंगे जिसे तो सबसे पहले मैं यहां डाल रही है एक चुट किया हुआ साबुद धनिया जो धनिया की बीच होते है और एक चुटाई चम्मच ही हमने इसमें नमक डाला है नमक जादा नहीं डाला है क्योंकि हमने सूजी में भी नमक डाला है और चाट मसाला में भी नमक डालना है तो बहुत हिसाब से डालना है हलका सा मिक्स करके इसम बहुत जहां हम इतना सॉफ्ट थ्हुआ के आठी अग। मीतरम में की समधाथ आथे मेंस जल लेना शेक अज़ को कもう वत खे। एई और फेले को बेल भलके को थी पोलिण स royalty नहीं है. आप नहीं कमान यह चेप जराएगा नहीं लोगा जल जाएगाई में ज़लें। बहुत आराम से यह बेल कर नहीं है तो यह देखिए, आप इससा भी बेल यह जरूरी नहीं है इसको गोल बेलना क्यूंकि हम आगे इसको कट करने वाले हैं, जैसा भी आप से बिल जाये यह तेड़ा मेडा वैसा आप इसको बेल कर तयार कर लीजिए और अब आप देख लीज पूरियां चाहिए एक ड़ाबर साइज की इसलिए हम एक साइज से ही इसे कुट कर लेंगे तो यहाँ पे मेरी 4 पूरियां कटकर तयार हो रही है निखिये बहुत ही आरामसे कट रहे हैं तो यह कर लिया है चारों और अब जो एक्स्ट्रा अटा है या सुझी का जो डो है उसे हम निकालके हटा देंगे और इसी तरह से हम इसके भी दुबारा से बेल के और वापस से सारी पूरियां कट करने है इस तरह से हमें तैयार करना ह मेरा हम आपनी स्टफिंग तैयार कि थी वो लेना है और एक प्रेस पर हमें इसे रखना है एक चब मच के करीब रखना है बहुत जादा नहीं रखेंगे तो बस इतना सा रखना है और जो दूसरा पीस अमने बेल के रखा है उसको इसी तरह से कट कर ने रखा था धा दूसरा और हास से मैं इस तरह से चारो तरप से प्रेस कर दे रही हूं अच्छे से चिपका दे रही हूं तो यह बहुत ही अच्छे से चिपक जाएगा और बस यह हमारा एक पीस नास्ता हमारा बनकर तयार है मतलब पकाने के लिए तयार है इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे एक म हमें नास्ते बना कर तयार करने हैं हलका सा हाथ से प्रेस करेंगे दुबारा से एक बर इस तरह से बहुत ही आराम से तयार हो जाएंगे और अब मैंने पानी चड़ाया है कढ़ाई में तरीब दो गिलास के और इसमें हम डाल देंगे एक चमच घी आप तेल भी डाल सकते हैं चीपके रहे हैं यह जिते हम anál के ऑर जैसे हलका से àsब बॉयल इंएल लग एखिए है अब इसमें अपना जो नाष्टा है वह ढूललेंगे तो तेल भास को डालना है कि यह जो पूडी आपस में यह ज्टी जो जाना раньше हैं 숨ुआ पास JIMें नाष्टा कर दूडेंगे पकाइब अपर 10 बाइब गाफ अराम से पक जाते हैं यह देखें रहते हैं अब हम इसे प्लेट में निकाल देंगे तो गैस का फ्लेम हमने आफ कर दिया है और सारही नास्ति जिसे हमने बनाए हैं तो पक्क टो यह तैयार है अब हम इसे त्होड़ा सा ठंडा होने देंगे, जिसे यह जो फार से चिप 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 6 0000 tell the other day, बिलकुल हट जाए दो यह तो यह देखे बिलकुल अच्छे से ठंडा हो गया है और अब हम इसे कुट रिगए तो एक नाइफ लेना है और उससे जो चांट हरे जाए राया है यहां लुक्तавно लेखंग एक जैसे दार, लाक को टारे है सकता है। हरे धनी की चटनी के साथ यह बहुत ही अच्छा लगता है ऐसे ही लेकिन हम इसे फ्राइ करने वाले हैं इससे इसका टेस्ट एक गुना और बढ़ जाएगा तो अब आप देख लीजिए यह कितने सुंदर लग रहे हैं कटने के बाद और इसको आप ऐसे ही इन्जॉय करिए बहुत ही जबरदस्त लगते हैं बहुत ही जादा हेल्दी है यह पर हम इसे फ्राइ करेंगे क्योंकि जाहिर सी बात है उससे टेस्ट और इसके स्पाइसनेस बढ़ जाएगी तो हमें उसके लिए लेना है एक पैन और उसमें हम डालेंगे एक चम्मस तेल बहुत जादा ते ज़रूर अगर आपके पास है तो डालिएगा और अब जालाएगा यह तो पैयाज के लिए का ज़नाश्त के लिएर में इसको फ्राइगा हैं बहुत जाता हम इसको लाल नहीं करने वाले हैं बस हलका से इसका कलर चेंज हो जाएग हल Ol стран है प्रह्ट वह जादा ऐगे एक थ tomato ketchup और एक चम़ज pizza sauce tomato ketchup खटा मिठा होता है और जो pizza sauce है वो थोड़ा सा spicy होता है तो यह दोनों ही हमारे नाश्टे के में balance ले आएंगे एक अच्छा सा मसालो का तो बस अब हमें इसे mix करके इसमें हम जो नास्ता बना के तयार किया है वो डाल देंगे और इसे अच्छे से mix करेंगे, बहुत ही अच्छे से mix करना है, सारे मसाले जो है वो अच्छे से coat हो जाए हमारे नाश्टे पर, और flame को यहाँ पर कर देना है medium, क्योंकि अभी तक हमने flame low रखा था, अब medium flame पर इसे अच्छे से तो हलका सा fry कर लेंगे, और last में हम डाल देंग आप जिसे बोल सकते हैं पनकर तयार है बहुत ही टेस्टी तो गैस का फ्लेम हम आफ कर देंगे और अब हम इसे गर्मा गरम सर्फ करेंगे बहुत ही अच्छे लगते हैं इसको आप गर्मा गरम ही सर्फ करिएगा बहुत जबरदस लगेंगे यह नाश्ता आप सबको और कुछ नया ट्रेस्ट करने का मौका भी मिलेगा जो कि बहुत ही ज़ादा जबरदस लगने वाला और हमने इसे डाल से बनाया है तो यह प्रोटीन से भरपूर नाश्ता आप इसे कह सकते हैं पॉस्टिक है प्रोटीन इसमें भरपूर है और लास्ट में हम ने इसे हरे ध आपको आज की रेसिपी पसंद आई है पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिये साथ ही फैमली और फैंस के साथ शेयर करिये सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए और लास्ट में जो आपको एंड स्क्रीन पे दो रेसिपीस देखने को मिल रहीं उ जुज जुज ज झाज सब्सक्ष्टाइब करिया जिल्सक्राइब कर दो पस्सक्रीन पेस्वाद की बिलिएक